हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है seven eleven study YouTube channel पर। जैसा कि आज आप सभी को पता है कि आपका agriculturesupervisor का जो एग्ज़ाम हुआ था, उसी के अंदर आपके Rajasthan GK के जो सवाल पूछे गए थे उन सवालों को मैं हल करवाने वाला हूँ। agriculturesupervisor का आपका पेपर हुआ था, इसी पेपर को अपन इसमें जो आपकी Rajasthan GK पूछी गई थी, ये आपका आज ही चार फरवरी संडे की बात कर रहा हूँ मैं, आपका पेपर हुआ था। तो इस पेपर में आपके जो Rajasthan GK के जो सवाल थे उन सवालों को अपन हल करने वाले हैं। तो पहला सवाल आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक है? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा जम्बेश्वर, ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट अगला सवाल देखते हैं, राजस्थान के किस क्षेत्र में सुंदर कांति जोशी पुरस्कार दिया जाता है? तो बिल्कुल ये आपका महिला क्रिकेट यानी क्रिकेट के अंदर आपको ये पुरस्कार दिया जाता है। बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑथेंटिक आंसर की बताऊंगा, एक भी आपका सवाल गलत नहीं बताऊंगा, बिल्कुल बेफिक्र रहिए और अपनी आंसर की मैच कीजिए और कमेंट कीजिए कि मेरे कितने सही हो रहे हैं, ठीक है। और हमारे साथ, हमारे चैनल के साथ भी कई आपके agriculturesupervisor के जो साथी जुड़े हुए थे, उनका पेपर कैसा हुआ ज़रूर कमेंट करके बताओ। सबसे पहले सबसे पहले ऑथेंटिक की उपलब्ध करवाने का मैं आपका ये काम कर रहा हूँ। इसमें से Rajasthan GK के आपके सारे सवाल क्लियर करेंगे। निम्नलिखित में से किसने राजस्थानी भाषा में साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2023 मिला था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा देवीलाल मैया को मिला था। किसे मिला भाई? देवीलाल मैया। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन, Rajasthan GK के सारे क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, एक भी सवाल छूटने नहीं दूंगा मैं। <clears throat> तो एक तरफ नदी का नाम है, दूसरा तरफ नदियों के दूसरे नाम यानी उपनाम की बात हो रही है। तो देखो गग्गर नदी, गग्गर नदी किसे कहते हैं? मृत नदी का उपनाम जो है गग्गर नदी है, ठीक है। चंबल नदी कामधेनु नदी, माही नदी, माही नदी की बात कर लो तो वागड़ की गंगा, लूणी नदी लवण जल नदी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल कौन सा हो जाएगा मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट का हो गया आपका फोर, फोर के बाद आपका हो गया कौन सा थ्री, थ्री के बाद मैं बात करूँ तो थ्री के बाद आपका हो गया टू और फिर हो गया आपका वन, यानी four three to one option में कौन सा मैं देख लीजिएगा आप, ऑप्शन नंबर टू ही आपको नज़र आ रहा होगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसे भारत के टाइगर मैन के नाम से जाना जाता है? तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कैलाश सांखला को भारत का टाइगर मैन के नाम से जाना जाता है। Tiger man of the India Kailash Sankhala. किसने जैसलमेर में पांच पटवा हवेली बनाई थी? तो गुमान चंद पटवा के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, गुमान चंद पटवा ने ही पटवा हवेली जो कि आपके जैसलमेर में बनाई थी। इसके अलावा जैसलमेर में आपकी नथमल की हवेली भी फेमस है। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो एक सालिम सिंह की हवेली भी आपकी जैसलमेर के अंदर ही स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Rajasthan GK के जितने भी सवाल है सारे सवाल बिल्कुल ऑथेंटिक आंसर की के अनुसार अपन देखेंगे, एक भी क्वेश्चन मैं आपको गलत नहीं कराऊंगा। ये आपके कर से संबंधित क्वेश्चन है सारे, ठीक है। हम्म, ये आ गया आपका, ठीक है। केसरी सिंह बारहठ का जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल शाहपुरा, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्लियर। केसरी सिंह का बारहठ हुआ, केसरी सिंह बारहठ का जन्म आपके शाहपुरा के अंदर हुआ था, बिल्कुल आपको याद रखना। इनके पुत्र थे प्रताप सिंह बारहठ और प्रताप सिंह बारहठ के चाचा आपके जोरावर सिंह बारहठ थे। क्लियर। इनका संबंध आपके शाहपुरा से है, बिल्कुल आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जैसे कि एक तरफ ये रहा, एक तरफ के आपको बांध दिए हुए, दूसरी तरफ आपको नदी दी हुई है। तो इस सवाल की मैं बात कर लेता हूँ। तो देखो बिसलपुर बांध आपका बनास नदी पे बना हुआ, क्लियर। मेजा बांध आपका कोठारी नदी पे बना हुआ, जवाहर सागर बांध आपका चंबल नदी पे बना हुआ और अरवार बांध जो बना हुआ आपके खारी नदी पे बना हुआ, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा पहला तीन, तीन के बाद फिर आपका चार, फिर आपका हो जाएगा एक और दो, तीन चार एक दो कौन से ऑप्शन में आपको दिया हुआ आप देख सकते हो, तीन चार दो एक, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगले क्वेश्चन के अंदर अगर मैं देखता हूँ तो Rajasthan GK के जितने भी सवाल अपन सारे देखेंगे, ये रहे क्वेश्चन नंबर ये रहा। एक तरफ आपको सूची दी हुई है राजस्थान के मंदिरों की, एक तरफ आपको किस राजवंश द्वारा बनाए गए ये बताना है। तो देखो महावीर जैन मंदिर किसने बनाया था, तो गुज्जर प्रतिहार कालीन है, बिल्कुल आपको याद रखना। इसके अलावा मैं बात कर लेता हूँ, एक लिंग जी का जो मंदिर है वो मेवाड़ के बप्पा रावल द्वारा बनवाया गया था। तो अपन देख लेते हैं सी का वन और डी का आपका टू, तो डी का टू किसमें आपका ऑप्शन नंबर सी आपको नजर आ रहा है। तो देखो अचलगढ़ बनाया था चालुक्यों ने, क्लियर। और देलवाड़ा जो बनवाया था वो परमारों ने बनवाया था, ठीक है। और उसके बाद बात कर लो एकलिंग जी का मंदिर मेवाड़ के बप्पा रावल ने बनाया था। महावीर जैन मंदिर किसने बनवाया था, तो गुज्जर प्रतिहार द्वारा बनाया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जैसलमेर में गुंडा राज पुस्तक का लेखक कौन है? तो जैसलमेर में गुंडा राज जो पुस्तक लिखी थी वो सागरमल गोपा ने लिखी थी, बिल्कुल आपको याद रखना किसने लिखी थी, सागरमल गोपा ने लिखी थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। सारे जितने भी आपके Rajasthan GK के सवाल है वो सारे क्लियर करेंगे और एकदम ऑथेंटिक आंसर के मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देख लेते हैं, ये सारे करसी और हिंदी के सवाल आपके चल रहे हैं जो आप देख लेना। हम्म, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे ये कौन सा क्वेश्चन आपका, ये भी नहीं है, ठीक है, आगे आ जाओ। निम्नलिखित में से कौन सी रचना महाराणा कुंभा द्वार द्वारा रचित नहीं है, ये आपको बताना। तो सुधा प्रबंध भी है, बिल्कुल सही, संगीत रत्नाकर भी बिल्कुल सही, संगीत राज भी बिल्कुल सही, संगीत सार नहीं है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। संगीत राज जो कि पांच भागों में बटा हुआ, कितने भागों में बटा हुआ, पांच भागों में आपका संगीत राज बटा हुआ है।
ये सारे सवाल मैंने अपनी क्लासों में कराए हैं, ठीक है। जो साथी मेरे से जुड़े हुए हैं बिल्कुल कमेंट करके बताना सर ये सवाल बाहर से आया, बस करंट को छोड़ के बाकी कोई सा भी सवाल बता देना कि क्लास से बाहर आया। इसलिए कहता हूँ अगर आपको वाकई में एक जानदार स्टडी करनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अभी मेरे इस चैनल पर आपको पशु परिचर के जो पार्ट ए है उसकी क्लासें लगातार ली जा रही है और शानदार तरीके से कोर्स करवाया जा रहा। अगर आप अब में से कोई विद्यार्थी जो मेरे इस वीडियो को देख रहा है पशु परिचर की तैयारी कर रहा है तो प्लेलिस्ट में जाके देख लेना, बहुत ही शानदार तैयारी मैं करवा रहा हूँ। आप बिल्कुल चैनल के साथ जुड़ सकते हो अगर आपने पशु परिचर का फॉर्म डाला और उसकी अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हम्म, Rajasthan GK से रिलेटेड जो आपका सवाल है वो देखेंगे अपन। वो तो ये रहा, ये भी नहीं है आपका, ठीक है आगे आ जाओ। ये रहा, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान राजस्थान में पशुपालन का सबसे प्राचीन प्रमाण प्रस्तुत करता है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल बागोर सभ्यता, ठीक है। बागोर सभ्यता या पुरातात्विक स्थल पर आपको पशुपालन के सबसे प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं। अगला क्वेश्चन बिल्कुल आपके सामने इधर ही, हॉल ऑफ हीरोज जोधपुर के किस बाग में स्थित है आपको बताना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मंडोर बाग में स्थित है। कौन से बाग में स्थित है? मंडोर बाग के अंदर आपका हॉल ऑफ हीरोज स्थित है जो कि जोधपुर में है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा, अगला क्वेश्चन आ गया आपका, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो देख लेते हैं, सांबर झील तो आपका जयपुर में सुमेलित है, राजसमंद झील उदयपुर में सुमेलित है आपका, ठीक है। नवलखा झील आपका बीकानेर में नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा नवलखा झील आपका जो है बीकानेर में नहीं, नवलखा झील आपकी बूंदी में पड़ती है। कहाँ पड़ती है? नवलखा झील आपकी बूंदी के अंदर पड़ती है, बिल्कुल आपको याद रखना। और बालसमंद झील का जो संबंध जोधपुर से ही है। अब देखो राजसमंद झील मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन आपका डिलीट हो सकता है क्योंकि राजसमंद झील आपके तो राजसमंद जिले में पड़ती है, जयसमंद झील आपकी उदयपुर में, फिर भी आप एक बार इसको देख लेना अच्छे से। नवलखा झील कंफर्म आंसर है इसका कि बीकानेर में नहीं बूंदी में पड़ती है, और जबकि राजसमंद झील आपके राजसमंद जिले में पड़ती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका डिलीट हो सकता है बिल्कुल। इसकी अगर आपको ऑथेंटिक वो ऑथेंटिक बुक से प्रमाण चाहिए तो वो भी मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा। मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ, वो लिंक पर आप क्लिक करके वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हो। एक क्वेश्चन इधर है आपका, तो कौन सा निम्नलिखित में से कौन संगीत के जयपुर घराने से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा Mallikarjun Mansur, option number D जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं जो Rajasthan GK से आपका रिलेटेड है, तो देख लेते हैं। अच्छा ये नस्ल आई हुई है, वैसे ये है तो नहीं लेकिन फिर भी बता देता हूँ मैं। देखो मैरिनो हो जाएगी आपकी भेड़, बिट्ठल बिट्ठल हो जाएगी आपकी बकरी, नागौरी हो जाएगी आपकी गाँव, नीली रावी हो जाएगी आपकी भैंस। क्लियर? तो आप इसे मैच कर लेना, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और आपके जो है Rajasthan GK से रिलेटेड जो सवाल हैं जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ। कमेंट करना ज़रूर आप कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं। तो अगला सवाल आपके सामने क्वेश्चन नंबर सत्तर, निम्नलिखित में से क्या अंबिकादत्त व्यास द्वारा लिखित नहीं है? तो बिहार बिहारी बिल्कुल इन्हीं के द्वारा, पवन पचासा इन्होंने लिखा, ललिता भी इन्होंने लिखा, लेकिन विजयपाल रासो इन्होंने नहीं लिखा। किसने लिखा? तो विजयपाल रासो आपका नल सिंह के द्वारा लिखा गया। किसके द्वारा लिखा गया? नल सिंह के द्वारा लिखा गया। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देख लेते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके जो यहाँ से रिलेटेड है। हम्म, ये भी नहीं है आपका, ठीक है, आगे आ जाओ। राजस्थान में प्रथम वन नीति की घोषणा कब की गई? बड़ा अच्छा सवाल है। राजस्थान में प्रथम वन नीति की जो घोषणा की गई थी 2010 में की गई थी। आपको बिल्कुल याद रखना, कब की गई? 2010 में राजस्थान में वन नीति की आपकी घोषणा की गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र धनिये के व्यापक स्तर पर उत्पादन करता है? तो धनिया सबसे ज़्यादा आपके कोटा में होता है, हाड़ौती के पठार कोटा के अंदर। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उदयपुर की लड़ाई कब हुई थी? तो उदयपुर की लड़ाई जो हुई थी आपकी 1680 के अंदर हुई थी। कब हुई? 1680 के अंदर। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भारत में 2020-21 में प्रति व्यक्ति दूध उपलब्धता कितनी थी? तो चार सौ चौवालीस। ऑप्शन नंबर डी जो है ना आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये आपका हिंदी हो गया। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आपका यहाँ जो है, अच्छा ये एक तरफ नस्लें दी हुई है एक तरफ जानवर दिए हुए, इसको अगर मैच करता हूँ मैं तो देखो बकरी हो जाएगी आपकी सिरोही, भेड़ हो जाएगी आपकी पुंगल, ऊँट, वो ऊँट हो जाएगा गोमठ। ये गोमत लिखा हुआ वैसे होता है गोमठ, क्या होता है देखो गो और मठ, ऐसे होता है गोमठ, गोमठ ऊँट की नस्ल अभी। और गाय आपकी मालवी, जो कि आपके दक्षिणी पूर्वी राजस्थान, एक तो चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा और झालावाड़ में आपकी मालवी किस्म की जो गाय है वो पाई जाती है। बिल्कुल आपको याद रखना। पुंगल आपके बीकानेर में पाई जाती है भेड़, बिल्कुल आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। हम्म, ये हो गया आपका हिंदी हो गया, हिंदी के साथ आगे बढ़ते ये रहा, राजस्थान का कौन सा शहर मेहंदी नगरी कहलाता है? तो राजस्थान का कौन सा शहर है जो मेहंदी नगरी कहलाता है? तो बिल्कुल राजस्थान का जो सोजत है ना, सोजत जो कि पाली के अंदर पड़ता है, इसे मेहंदी नगरी के नाम से जाना जाता है। अभी किस नाम से जाना जाता है? मेहंदी नगरी के नाम से जाना जाता है, बिल्कुल आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये आपके एग्रीकल्चर संबंधित हो गया। आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, यहाँ से, यहाँ से, हम्म, हम्म, ये भी एग्रीकल्चर है आपका। आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। हम्म, तो ये एक बार आप कंफर्म कर लेना कि राजस्थान सरकार ने किस देश के साथ पर्यटन की उन्नति के लिए अनुबंध किया है। तो ये क्वेश्चन एक बार चेक कर लेना, इसका आंसर क्या होना चाहिए, क्योंकि मुझे मिला नहीं है तो मैंने बताया भी नहीं। रोंग बताने से अच्छा है कि बताओ मत, है ना, इसलिए मैंने इसको मिला नहीं, तो आप चेक कर लेना एक बार इसका, इसका सही आंसर क्या होगा, कमेंट भी कर देना आप, है ना।
राजस्थान के किस स्थान पर अनार उत्कृष्टता केंद्र स्थित है? तो राजस्थान के देखो ढिंडोल बस्सी जयपुर के अंदर आपका अनार उत्कृष्टता केंद्र है भाई, ढिंडोल बस्सी में। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं 98। एक तरफ आपको किले दिए हुए, दूसरी तरफ किसने बनवाया वो दिया हुआ। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं जालोर के किले का निर्माण वीर नारायण ने करवाया था, ठीक है। सोनार के किले का निर्माण जसल भाटी ने करवाया था, बिल्कुल आपको याद रखना, ठीक है। अब देख लो उसका, भाई जालोर का किला वीर नारायण और सोनार के किला आपका जसल भाटी। तो फोर्थ में देख लो वन का दिया हुआ, भाई फोर्थ में सभी वन दिए हुए हैं। अब देख लो आपका, मैं बात कर लेता हूँ डी के में सभी के वन दिए हुए, तो एक की चर्चा कर लेते हैं। ए का जो है, ए का टू कौन से में दिया हुआ आपका? अच्छा नागभट, सॉरी सॉरी, जालोर के किले का निर्माण नागभट ने करवाया था, सिवाना का वीर नारायण ने करवाया था, मैंने गलत बताया, एक मिनट सुधारना आप। जालोर का किला का तो नागभट ने करवाया था, सिवाना का वीर नारायण पवार ने करवाया था, सोनार के किला का जसल भाटी ने करवाया था, सोजत के किला का नाम निम्बा ने करवाया था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा भाई? पहले का आपका, पहले का चार, ठीक है, दूसरे का तीन, ठीक है, और तीसरे का, तीसरे का आपका हो जाएगा दो। तो ये ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। अब एक तरफ ये वाला देख लो, ये भी आपका है, एक तरफ स्वतंत्रता सेनानी है, एक तरफ सूची दी हुई, इनका संबंध करना। तो इसमें से मेरे को एक ही याद था कि भाई जो ये लक्ष्मी देवी आचार्य का संबंध है बीकानेर से है, ठीक है। तो अब देख लो बी का थ्री किस में दिया हुआ, बी का थ्री आपका ऑप्शन नंबर डी के अंदर दिया हुआ, केवल only for option number D आपको नजर आ रहा होगा। तो ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी आपका इसका बिल्कुल राइट आंसर है, कोई डाउट नहीं है। तो बस ये आज के इतने क्वेश्चन थे। इसमें Rajasthan GK के सारे जो सवाल पूछे गए थे वो मैंने बता दिया। इसमें से सारे क्वेश्चन मैंने करवाए, वीडियो के अंदर से बनाए। जो साथी मुझसे जुड़े हुए कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये सवाल बाहर से आया, ठीक है। इसके अलावा मेरे इस चैनल पर आपको RPSC के पुराने प्रश्न पत्र, RSSB बोर्ड के पुराने प्रश्न पत्र, इसके अलावा पशु परिचर के जो साथी तैयारी कर रहे हैं उन्हें पार्ट ए और पार्ट बी भी मैं उपलब्ध कराऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। और चैनल को देखो, वीडियो को शेयर भी करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो आप सभी साथियों का धन्यवाद।